Hello friends, how are you? I hope आप सब अच्छे होंगे। बचपन कितना प्यारा होता है हमारा। ज़िंदगी की किताब में सबसे अच्छा पेज बचपन का ही होता है फ्रेंड्स। बचपन के दिन भी कितने अच्छे होते थे, तब दिल नहीं सिर्फ खिलौने टूटा करते थे। अब तो एक आंसू भी बर्दाश्त नहीं होता और बचपन में हम जी भर के रोया करते थे। वाह, बचपन को कितना ही सुखमय था हमारा। जब हमारे गांव में भोंपू बजाते हुए बर्फ़ वाला आता था, सारे बच्चे इकट्ठे हो जाते थे, बर्फ़ खाते थे और ये तपती हुई गर्मी में वो बर्फ़ कितनी ठंडी और कितना ही अच्छा एहसास देती थी। जब हम वहाँ, जब बाइस्कोप वाला आता था और चिल्लाता था, बाइस्कोप देखिए, घर बैठे सारा संसार देखिए, धर्मेंद्र और हेमा का प्यार देखिए, हम लोग कितनी आंखें गड़ा के देर तक देखा करते थे। देखिए ये पिक्चर कितनी अच्छी है, शायद ऐसा पल सबके ज़िंदगी में ज़रूर आया होगा। न दुनिया का गम न कोई सितम, क्या मस्ती कर रहे हैं हम। ये देखिए, ये हमारे बचपन के खिलौने हैं, कंचे, चिब्बी डाड़ी और ये जो है सब इतने सारे खिलौने होते थे, हम लोग इसी से खेलते थे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो है ये गाड़ी, सब लोगों ने तब बेबी वॉकर नहीं था, इसी के चल सहारे चलना सीखा था। ये जब भी हम संडे को बाल कटवाने जाते थे, नाई हमेशा यही कहता था, सर नहीं हिलाना नहीं तो कान कट जाएंगे। वाह रे मेरा बचपन। जब ऐसी ऐसे बच्चे कोई भी घर नहीं होगा जहाँ दादा दादी या ताऊ ये नहीं कहते थे कि मेरी कमर दबाओ, आज ज़रा दर्द हो रहा है, मेरे कमर पे चल के दिखाओ। हम हम लोगों का बैंक बैलेंस, बचपन में हमारे जो बैंक यही होते थे, इसी में हम अपने सारे जमा पूंजी रखते थे और इसके फोड़ने का मज़ा ही कुछ और था। ये देखिए, तब हमारा टेलीफोन या मोबाइल जो डिब्बे के सहारे हम एक दूसरे से धागा बांध के बात करते थे और बोलते थे, सुन रहे हो ना, हमारी आवाज़ सुनाई दी। बचपन अच्छा, बचपन अच्छा था। घड़ी सिर्फ पापा के पास थी और वक्त हमारे पास में था। ये स्विच बोर्ड किस किस ने देखा है फ्रेंड, किसने यूज किया? अब तो ये विलुप्त होता जा रहा है। जिसने भी इसका उपयोग किया, please like and subscribe my channel friends. ये देखिए, उस समय कोई सोशल मीडिया नहीं थी, लड़कियां कैसे अपना टाइम पास करती थी, एक दूसरे का जू निकालना, एक दूसरे की बालों की सेवा करना। ये जब भी सोशल मीडिया नहीं होती थी, दादाजी बीच बैठ जाते थे और बच्चे चारों तरफ बैठ जाते थे और दादा नानी परियों की कहानियाँ सुनना, क्या मनभावन बचपन के दिन थे वो। ये ये बताइए, इसकी चटनी किस किस ने खाई है फ्रेंड्स? जो भी खाया है वो लाइक ज़रूर कीजिएगा। कितनी मीठी और स्वादिष्ट वो आम की चटनी होती थी जो हम लोग रोटी के साथ खाते थे। ये देखिए, इसका नाम बताइए तो मैं जानूं, शायद आप इसका नाम नहीं बताएंगे। ये कच्चे चने को भूनकर बनाया जाता है और इसको होरा कहते हैं। ये देखिए, जब दीपावली ख़त्म होती थी तो हम लोग बनिए का खेल खेलते थे, तराजू बनाते थे और उससे खेलते थे।
इस पर किसने सोया है फ्रेंड? जिस जिसने इसको देखा है या सोया है, प्लीज़ एक लाइक या कमेंट ज़रूर कीजिएगा। क्या क्या मज़े दिन थे वो। ये देखिए, चोर राजा सिपाही मंत्री का खेल तो सबने खेला है। कितने अच्छे खेल थे वो। काश उस समय मोबाइल के गेम नहीं थे। इसने किरोसिन के लैंटर्न और ये जो लैंप में सबने कितने हम लोगों ने पढ़ाई की है, जब इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, कितना ही अच्छा लगता था। ये देखिए, अपनी नाव को पानी में बहाना, बारिश की पानी में कितना ही मज़ेदार होता था, उसकी क्या तारीफ़ करूँ। ये ठंडी ठंडी कुल्फ़ियाँ और खाना बर्फ़ कितना ही अच्छा लगता था गर्मियों में। जबकि गला ख़राब होने का डर था तो भी मम्मी के चुपके से खाना। ये देखिए पैसे किसने किसने यूज़ किए हैं, पाँच के पैसे, दो के पैसे, दस के सिक्के। ए ये देखिए घर से कुछ गेहूँ या चावल लेके बगल में कहीं भी मुर्गी के बच्चों को खिलाना, क्या बेपरवाह वो दिन थे, कितने मज़ेदार वो दिन थे। ये देखिए सारी सहेलियाँ मिलकर जब हम लोग आपस में खेलते थे बिना किसी के उसके, बहुत ही अच्छा लगता था फ्रेंड। चवन्नी की चाहे चार मिलती थी, खुशियाँ संतरे की गोली वो में हज़ार मिलती थी। वो संतरे की गोलियाँ गोलियाँ हमें बिसरे नहीं बिसरती। याद है बचपन के वो अमीरी न जाने कहाँ खो गई, वो कुछ, वो दिन ही कुछ और थे जब बारिश के पानी में हमारी भी जहाज़ चला करते थे फ्रेंड्स। जो ऐसे सोए होंगे मानो वो ज़िंदगी में बचपन जी लिए होंगे ज़रूर फ्रेंड्स। नानी के घर जाकर के इस तरह से सोना कितना मज़ेदार होता था। ये जब हम लोग सुरभि आती थी कैसे दौड़कर टीवी के पास जाते थे। रात को चादर ओढ़कर सोचते थे कि भूत तो अब हमारा कुछ भी नहीं कर पाएगा, अब तो हम पूरी तरह सुरक्षित हो गए, और चद्दर से मुंह ढक लेते थे अपना। घरों में कितने भी एसी और कूलर लगा लो, मगर गांव की गर्मी जो खुले आसमान के नीचे सोने में मज़ा है वो कभी भी शहर वाले नहीं समझ पाएंगे। वो सोना जब आसमान, खुले आसमान के नीचे सोना। स्कूल स्कूल में ये गेम बनाना और खेलना कितना मज़ा आता था। ये चाँद का कुर्ता तो सबने पढ़ा होगा फ्रेंड, ये पोयम, ये कविता। जब चाँद कहता था ये माँ मुझको बनवा दो मोटा सा एक झिगोला, उसकी माँ कहती है दिन भर सारे दिन तू घटता बढ़ता रहता है, कैसे बनवा दूँ मैं तुझे एक झिगोला। बहुत ही मज़ेदार पोयम थी। वो पेंसिल जी, वो रबर जिसमें हम अपने पेंसिल से छेद किया करते थे और पूरी रबर को हम लोग छेद करके भर देते थे। कछुआ और खरगोश की कहानी, slow and steady wins the race, हमने उसी स्टोरी से सुनी सीखी थी फ्रेंड्स। कितनी मज़ेदार वो कहानी थी। पानी पीने के बहाने पूरे स्कूल का चक्कर कर काट आना कि किस क्लास में क्या हो रहा है, फिर आकर अपने मित्रों को बताना।
चील उड़ी, कौवा उड़ा, उनके साथ भी बचपन भी हमारा कहीं उड़ गया। आइए उस बचपन को सजोएँ। बचपन में स्कूल में मास्टर जी द्वारा भेजी गई कमांडो फोर्स की इतनी डर रहती थी कि वो कब आएँगे और कब टांग कर ले जाएँगे। लड़कियाँ हम लोग ऐसे करते थे, अपनी बैग ले जाके रख देना और अपने फ्रेंड्स की भी जगह ऑक्यूपाइड कर लेना कि यहाँ पे मेरी फ्रेंड्स आएगी तो बैठेगी। स्कूल मास्टर द्वारा भेजी गई टीम कभी भी मुजरिम से समझौता नहीं करती थी, वो मुजरिम को टांग कर ही ले जाती थी। ये स्कूल बस जाने का सबसे बढ़िया वो था। ये देखिए आम के बगीचे में आम तोड़ना, अपने घर में कितना भी आम पड़े पर फ्रेंड के साथ, फ्रेंड एक फ्रेंड को पकड़ करके खड़ा होके डंडे के सहारे आम तोड़ना बड़ा ही मज़ा आता था फ्रेंड्स। मास्टर साहब की मार तो सबकी ही पड़ी होएगी। ये देखिए मास्टर साहब का गुस्सा। ये स्कूल में किया गया योग, योगासन तो सबको याद होगा फ्रेंड्स, मुर्गा बनना कितना मज़ा आता था। इस, इसके लिए तो आप लोगों का एक लाइक बनता ही है फ्रेंड्स, जो हमेशा भूल झूठ बोलना कि सर होमवर्क तो कर लिया है पर कॉपी मिस्टेक घर पे ही रह गई है। फिक्र से आज़ाद थे और खुशियाँ इकट्ठी होती थी। वो भी क्या दिन थे जब नानी के घर जाने के लिए हम लोग खुश होते थे कि गर्मी की छुट्टियाँ आ गई। चूल्हा चाहे मिट्टी का हो या किसी का हो, वो माँ के खाने का क्या स्वाद देगा। ज़िंदगी की किताब में सबसे अच्छा पेज बचपन का ही होता।